गाइज, मुद्दा बहुत बड़ा हो गया है। Class 9 से लेके 12 तक के जो बच्चे हैं सीबीएसई बोर्ड के, उनका लेकर के काफ़ी बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है। बच्चे बड़े कंफ्यूज हैं। बच्चों का डिमांड है ऑनलाइन एग्जाम्स लेने का, क्योंकि उनका कहना है कि जब क्लासेस ऑनलाइन हुए तो एग्जाम्स ऑनलाइन क्यों नहीं होने चाहिए, और यही कहना है उनके पेरेंट्स का भी। ज़्यादातर पेरेंट्स कहते हैं कि ऑनलाइन एग्जाम्स होना चाहिए, और ये एक सर्वे किया गया था टाइम्स नाउ न्यूज़ की तरफ से, तो उनकी तरफ से ये जो सर्वे हुआ उसमें निकल करके आया कि अराउंड 74% गार्जियंस चाहते थे, स्टूडेंट्स चाहते थे कि ऑनलाइन एग्जाम्स होना चाहिए। लेकिन इसके विपरीत, इसके जस्ट विपरीत जो है वो आउटकम निकल करके आया है सीबीएसई की तरफ से, और आनन फानन में एक सर्कुलर जारी किया गया है और उस सर्कुलर ने काफी कुछ उलट पुलट करके रख दिया। स्वागत है बच्चों आप सभी का आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपका विशाल सर, Vishal Kumar Jaiswal. गाइज, काफी बड़ा मुद्दा भी एक तरह से खड़ा हो चुका है ऑनलाइन एग्जाम्स या ऑफलाइन एग्जाम्स को लेकर के, जहां एक तरफ लाखों बच्चे Class 9 11 के कह रहे हैं और इवन 10 12 के भी कि ऑनलाइन एग्जाम्स होना चाहिए, वहीं सीबीएसई ऑफिशियल्स या कह लीजिए कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, सबका कहना है कि ऑनलाइन एग्जाम्स की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, offline exams would be far enough, ये कहना है उनका। लेकिन हमने आज निकालने का कोशिश किया क्योंकि लाखों बच्चों की तरफ से काफ़ी मैसेजेस आ रहे थे, मेल्स आ रहे थे, इवन वॉइस मैसेजेस बहुत हैं, कई गार्जियंस ने फ़ोन भी किया, तो हमने इस चीज़ को कंफर्म करने का कोशिश किया कि ये पूरा इशू क्या है। हम थोड़ा सा गहरा डीप में हम जाते हैं, तो जब हमने डीप में जाने की कोशिश की, हमने तीन खास लोगों से बात किया। पहला, कुछ अच्छे बड़े स्कूल्स के प्रिंसिपल से हमने बात किया। दूसरा, हमने बात किया लीडिंग एक्सपर्ट से जिनके पास में पास्ट एक्सपीरियंस है 20-25 सालों से ऊपर का, और साथ ही बात किया हमने सीबीएसई ऑफिशियल से। ठीक है, तो जो पूरा आउटकम निकल करके आया वो क्या है मैं आपको डिटेल से बता देता हूं। बच्चों, जब हम पढ़ते हैं तो ये बहुत नेचुरल है कि उससे संबंधित हमारे मन में कुछ क्वेश्चंस या डाउट्स हो, तो इन्हीं सारे डाउट्स, क्वेश्चंस, क्वेरीज को दूर करने के लिए Unacademy ने Class 6 to 12 के स्टूडेंट्स के लिए शुरू किया है Unacademy Ask a Doubt. तो अब आप भी पूछ सकते हैं unlimited doubts at any time और आपको मिलेंगे high quality video solutions in English and Hindi. तो जल्दी से कीजिए डाउनलोड या अपडेट Unacademy के ऐप को और पूछना शुरू कीजिए मैथ साइंस के कोई भी डाउट्स को। डाउट्स पूछने का तरीका बहुत सिंपल है। सबसे पहले click on ask a doubt. Step 2, take a picture of question. Step 3, click और select a picture of your question. Step 4, crop कीजिए उस स्पेसिफिक क्वेश्चन को। और स्टेप 5 है, फिर चुने उस सब्जेक्ट को जिसके अंदर वो क्वेश्चन आता है।
बच्चों बस फिर इंतजार कीजिए क्योंकि you will receive the high quality video solutions soon. Doubt question पूछते समय कुछ बातों का खास ख्याल रखना है, जैसे post only one doubt at once, post clear image etcetera. तो यूज कीजिए मेरे referral code VishalKR को और पाते जाइए Class 6 to 12 के मैथ साइंस से जुड़े किसी भी डाउट्स का सॉल्यूशन। तो बच्चों Class 6 to 12 के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो तुरंत यूज कीजिए Unacademy के इस unique feature Unacademy Ask a Doubt को। For more details go to the link in description. ठीक है, तो वीडियो के अंत तक रहना है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो कोई वाइटल इंफॉर्मेशन आपसे मिस हो सकता है। और सबसे खास बात कि पहली बार अगर आप हमारे चैनल में आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी के वजह से आपको मिलेंगे latest updates, live sessions, live classes. तो गाइज बताते हैं हम आपको कि हुआ क्या है। देखिए सारा मामला क्या है कि जहां एक तरफ पेरेंट्स चाहते हैं, स्टूडेंट्स चाहते हैं कि ऑनलाइन एग्जाम्स हो, वहीं सीबीएसई ऑफिशियल्स या कह लीजिए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन चाहता है कि ऑफलाइन एग्जाम हो। अब यहाँ पे परसों यानी कि थर्सडे को एक सर्कुलर जारी हुआ सीबीएसई की तरफ से और इस सर्कुलर ने काफी कुछ पलट दिया। यहाँ पे इस सर्कुलर में मेजर दो पॉइंट्स थे और ये स्पेशली किया गया था, सर्कुलर जारी किया गया था Class 9 और 11 के लिए। यहाँ पे जो पहला था वो ये था कि आ, जो 9 और 11 के जो क्लासेस हैं उसको पहले तो रिज्यूम किया जाए, दोबारा से शुरू किया जाए देश भर में, जहां पे ये बातें उठी कि भाई बहुत सारे जगह पर अभी तक स्कूल नहीं खुला है Class 9 और 11 के लिए कई स्टेट्स में। तो सीबीएसई का कहना था कि भाई आप इसको खोल सकते हैं, कई स्टेट्स अब खोल चुके हैं, मोस्ट ऑफ द प्लेसेस में खोल चुके हैं। देखिए मैं आपको बेटा तीनों का मिक्स्ड वे में मैं आपको बता रहा हूं, एक्सपर्ट्स, सीबीएसई ऑफिशियल्स और प्रिंसिपल्स। देखिए इन लोगों से जब हमने इस बारे में बात किया तो उनका कहना था कि सीबीएसई ने ऐसा एक्शन इस वजह से लिया है क्योंकि देश भर में ज्यादातर स्कूल्स जो हैं वो खुल चुके हैं डिफरेंट स्टेट्स के, जहां नहीं खुले हैं वहां खुलने के प्रोसेस में है, कुछ दो चार पांच दिनों के अंदर में अदर स्टेट्स में या जहां भी नहीं खुले हैं वो भी खुल जाएंगे। और सीबीएसई ने सेकंड पॉइंट आउट क्या किया कि भाई आप सबसे पहले तो क्लासेस को रिज्यूम कीजिए, फेस टू फेस क्लासेस चलाइए, ठीक है, क्योंकि बच्चों का डिमांड था। देखो जो लाखों ट्वीट्स हुए ना, उस ट्वीट में बेस बनाया गया था कि ऑनलाइन क्लासेस हुआ जो कि परफेक्ट नहीं था, ठीक है। तो इसी को सीबीएसई ने भी बेस बनाया, गौर करो आप लोग, सीबीएसई ने भी पलट करके वार किया कि भाई क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस हुए और आप ही कहते हो कि ऑनलाइन क्लासेस काफी नहीं है, तो सीबीएसई ने कहा ओके फाइन, आप आ जाओ क्लास में, फेस टू फेस क्लासेस हो। टीचर्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया कि भाई आपने पढ़ाया नहीं या ठीक से नहीं क्लासेस हुआ, तो अब आप बच्चों को फेस टू फेस क्लास लेना शुरू कीजिए और उनके जो भी इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उसको दूर कीजिए। यहां पे कितना मतलब तरीका से ये चीज किया गया, बहुत शानदार तरीके से। और यहां पे देखो एक और बहुत बहुत बड़ा पॉइंट है कि साथ ही साथ ये भी इंस्ट्रक्शंस दे दिया गया जो सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल्स पूछ रहे थे, बार बार क्वेश्चन कर रहे थे कि न्यू एकेडमिक सेशन का क्या होगा, तो सीबीएसई के इस नोटिफिकेशन ने, इस सर्कुलर ने इस बात को क्लियर कर दिया, साफ साफ इंस्ट्रक्शंस दिया गया कि भाई 1 अप्रैल से आप क्लासेस को शुरू कीजिए।
ठीक है। तो अब यहां पे देखिए, जब हमने एक्सपर्ट से, प्रिंसिपल से बात करने का कोशिश किया और साथ ही सीबीएसई ऑफिशियल से, तो तीनों जगह से जो बातें निकल करके आई वो समाप्त करके मैं आपको बता रहा हूं। यहां पे देखिए, इन लोगों ने कहा कि भाई सीबीएसई ने क्या कहा है, सीबीएसई ने स्कूलों को कहा है कि जो भी इश्यूज हैं स्टूडेंट्स के, ठीक है, जैसे कि क्लास ठीक से नहीं चलना या आ, किसी स्पेसिफिक चैप्टर्स को एक पीरियड या व्हाट्सएप के 20 मिनट के क्लास में, 25 मिनट के क्लास में एक पीडीएफ नोट्स में खत्म कर दिया, तो इसको आप इश्यूज को, प्रॉब्लम्स को फाइंड आउट कीजिए। और ये जो लर्निंग गैप हो गया है स्टूडेंट और टीचर के बीच में, एक लर्निंग गैप हो गया है, बच्चों के बीच में एक पढ़ाई का गैप बन गया है, उसको आप एकदम जल्दी से दूर कीजिए, ठीक है। अब यहां पे एक बड़ा मेजर सवाल है बच्चों का भी, सबका भी, कि एग्जाम्स का क्या होगा। तो गाइज यहां पे देखिए, मैं बेटा आप लोगों को बता दूं, बच्चों आप लोगों को बता दूं कि यहां पे सीबीएसई का एकदम साफ साफ इरादा है। उनका इरादा क्या है कि आप आओ क्लास के अंदर, जब क्लास के अंदर आओगे तो आप स्कूल्स या टीचर समझ पाएंगे कि भाई प्रॉब्लम कहाँ है, और उसी के अकॉर्डिंग फिर वो सॉल्यूशन देंगे और फिर आपका लेंगे एग्जाम। और लेंगे एग्जाम कैसे? ऑब्वियसली वो लेना चाहते हैं ऑफलाइन एग्जाम, वो ऑनलाइन एग्जाम्स के लिए तैयार नहीं है। बहुत जगह बेटा मेरे पास में आप बच्चों ने मुझे बहुत सारे वीडियोस के लिंक शेयर किए हैं कि भाई जनरल प्रमोट कर दे रहा है नाइन इलेवन को, तो वो नहीं हुआ है। झारखंड में सिर्फ ये बात उठा है, वो अभी तक सिर्फ वहीं से खबर है और कहीं से खबर अभी हमारे पास में लेटेस्ट अपडेट नहीं है, ठीक है। यहां पे सीबीएसई क्या चाहता है कि भाई आप क्या कीजिए, आप एग्जाम्स लीजिए। कई लोग कह रहे हैं, कई जो आप लोगों ने मुझसे शेयर किया उसमें ये मैंने सुना कि भाई सीबीएसई जो बच्चों को है वो प्रमोट कर देंगे, कहीं नहीं लिखा हुआ है कि ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा। बेटा अगर आप उस सर्कुलर को खुद भी देखो तो आपको क्लियर हो जाएगा। यहां पे साफ साफ क्या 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 कहा गया है कि पहले face to face classes on कीजिए एंड then take exam. देखिए जो जो एक्सपर्ट से भी मैंने बात किया उन्होंने भी इसी पॉइंट को निकाला। इस पॉइंट को देखिए, यहां मैंने पॉइंट करके रखा हुआ है कि पहले आप classes low and then take exams, ठीक है। तो क्लासेस जितना हुआ नहीं हुआ अब वो आपका एग्जाम लेने के चक्कर में है, ठीक है। लेकिन यहां सीबीएसई के सर्कुलर में साफ कहा गया, सीबीएसई के जो एग्जामिनेशन कंट्रोलर हैं डॉक्टर संयम भारद्वाज, उनकी तरफ से स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस सभी स्कूलों को दिया गया कि पूरे कोविड सेफ्टी सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हुए और एग्जाम बाईलॉज को फॉलो करते हुए, एग्जाम बाईलॉज गौर कीजिए, एग्जाम बाईलॉज को फॉलो करते हुए आप एग्जाम्स को कंडक्ट कराओ। और अगर जरूरत पड़े तो बच्चों को जो पढ़ने में प्रॉब्लम्स हैं तो स्पेशली डिजाइंड ब्रिज कोर्स का निर्माण किया जाए, मतलब एक स्पेशल कोर्स का निर्माण किया जाए जिसको नाम दिया गया है ब्रिज कोर्स का, और उससे बच्चों को हेल्प करें। अब यहां पे बहुत बच्चे परेशान हैं कि पास होंगे कि फेल होंगे। तो बेटा मैं आपको बहुत ही आ, साफ शब्दों में आपको मैं बता दे रहा हूं, पासिंग क्राइटेरिया जो रखा गया है वो रखा गया है कि भाई आप एटलीस्ट फाइव सब्जेक्ट्स में आपको पास करना है, प्रमोशन मिलेगा। लेकिन साथ ही साथ में जो मैंने प्रिंसिपल से स्पेशली ये सवाल पूछा था, स्पेशली प्रिंसिपल से, क्योंकि इसका बेहतर जवाब वही दे सकते थे, तो करीब नौ स्कूलों के प्रिंसिपल से मैंने कांटेक्ट किया था और नौ के नौ स्कूलों के प्रिंसिपल्स ने कहा कि सर Class 9 और 11 को रोकने का कोई इरादा बनता नहीं है।
कोई इरादा नहीं बनता है, बशर्ते बच्चे क्लास जो है वो अटेंड करें और एग्जाम्स जो है वो अटेंड करें। उसके अटेम्प्ट के बिना या एग्जाम से एब्सेंट होने पर हम कुछ नहीं कर सकते, तो वो अटेम्प्ट करें, पेपर इजी ही आएंगे ऐसा आ, मतलब प्रिंसिपल्स के तरफ से भी कहा गया और जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं उनका भी कहा गया। जब आ, जब हमने सीबीएसई ऑफिशियल से ये बातें पूछी तो उनकी तरफ से भी कहना था कि भाई ये क्वेश्चन पेपर जो है ये तो स्कूल्स का मसला है, लेकिन फेल इस बार करें ऐसा कोई इरादा नहीं है बिल्कुल भी, बशर्ते बच्चे अच्छे से लिख लें, ठीक है। तो एक खास चीज सीबीएसई ऑफिशियल से जब मैंने बात किया तो वहां से निकल करके आया कि ये बहुत बात आप ध्यान देना बेटा, बहुत बहुत ही स्पेशल ध्यान देना कि स्कूलों को सीबीएसई हेडक्वार्टर ने स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दिया है to focus on each and every student. Her student के ऊपर में स्कूलों को फोकस करना है, Class 9 11 जितने भी स्टूडेंट्स हैं सभी के ऊपर फोकस करना है और उनके प्रॉब्लम्स को समझना है, उनके जो भी इश्यूज हैं उसको समझना है और उसके अकॉर्डिंग आपको सॉल्यूशन देना है। अब गाइज यहाँ पे एक बड़ा मुद्दा अब एक लास्ट में बचता है हमारे पास कि Online Exam क्या होगा, क्योंकि कई स्कूलों ने ऑनलाइन एग्जाम्स का फैसिलिटी बच्चों को दे दिया था, कंसेंट फॉर्म सिर्फ गार्जियन को भरना था। हमने जो सैकड़ों फोन किए थे, मेल्स भेजे थे, उसमें भी कई पॉजिटिव रिस्पॉन्सेज आए थे। तो बस अब देखना यह है कि सीबीएसई के इस सर्कुलर के आने के बाद में क्या ये स्कूल भी ऑफलाइन एग्जाम्स लेने के लिए मजबूर हो जाएंगे। ये जवाब बेटा आप लोग से बेहतर कोई नहीं दे सकता, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ कि पूरा मसला क्या है, मामला क्या है, ठीक है। और एकदम चिंता नहीं करना है बेटा, क्योंकि मैंने आपको बताया पेपर्स इजी रहेंगे, चिंता की बात नहीं रहेगी, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो। अभी और हम वेट कर लेते हैं, लेकिन आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, इतना मैं आपको एकदम अश्योर कर रहा हूं, यकीन दिला रहा हूं। तो बस मेहनत करो, पढ़ो और पढ़ो और एकदम आगे बढ़ते जाओ। किसी का आप नेगेटिव बातें बिल्कुल भी नहीं सुनो, क्योंकि नेगेटिव बातें हमेशा याद रखना आदमी को दो कदम पीछे ठेलती है, आगे कभी नहीं ले जाती। तो नेगेटिव बातें आपको छोड़नी होंगी और हम आपको पॉजिटिविटी की तरफ लेके जा रहे हैं, हम आपको लगातार मोटिवेट कर रहे हैं। तो आप लोगों को बने रहना है हमारे साथ, क्योंकि हम ऑनलाइन टेस्ट सीरीज हमने कई सारे शुरू किए हैं जो कि हर शाम सात बजे लिए जाते हैं, तो आप उसमें अटेंड कीजिए। हमारे चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है, आप चैनल के अंदर जाइए, कम्युनिटी पोस्ट में जाइए, वहां पे आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। सब्जेक्ट्स के नोट्स हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। कई चैनल्स इसका पैसे ले रहे हैं, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है, सिर्फ मन लगा के पढ़ो और कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो आप मुझे मेल कीजिए, एसएमएस कीजिए, ठीक है। टेलीग्राम हमारे चैनल से जुड़िए, हमें फॉलो कर सकते हैं आप ट्विटर पे भी, सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। बस एक बात का ध्यान रखना है बेटा कि क्योंकि सैकड़ों मेल्स मैसेजेस टेलीग्राम पे भी आते हैं, मेल्स पे भी आते हैं, व्हाट्सएप पे भी आते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि हम जवाब नहीं दे पाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमने पढ़ा नहीं या समझा नहीं, क्योंकि लाइव सेशंस में मैं उस सारे इश्यूज को दूर करता हूं। तो हर शाम सात बजे हम लाइव हो ही रहे हैं, आप हमारे साथ जरूर जुड़िए, ठीक है। तो ये था गाइज लेटेस्ट अपडेट जो हमने आपको दिया। बने रहिए मेरे साथ में और अदर जो अपकमिंग इवेंट्स हैं उसके इंफॉर्मेशन के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लाइव सेशन में। See you there. This is all from my side. This is your Vishal sir signing off. Please stay calm, stay safe, stay healthy. Jai Hind, Jai Bharat.